नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे फोकस के बारे में। आपने अपने कैमरे की सारी सेटिंग्स सही कर ली है, आपकी शटर स्पीड, अपर्चर, आईएसओ और वाइट बैलेंस परफेक्ट है, लेकिन अगर आपका फोकस सही नहीं है तो आपकी वीडियो ब्लरी दिखेगी, कुछ इस तरीके की। तो आज हम सीखेंगे कि डीएसएलआर या मिररलेस कैमरा में हम फोकस कैसे करते हैं। तो आज के इस वीडियो के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं, Manual Focus क्या होता है हम वो जानेंगे, लाइव व्यू मोड को समझेंगे, मूविंग सब्जेक्ट में फोकस को मैनुअली कैसे मेंटेन करना होता है पूरे शॉट में उस पर बात करेंगे, फोकस पीकिंग को समझेंगे। इसके बाद हम लोग जानेंगे कि Auto Focus क्या होता है, कैमरा Auto Focus सिस्टम्स कौन-कौन से हैं, आपको कौन-कौन से Auto Focus ऑप्शन मिलते हैं वो जानेंगे, और लास्ट में मैनुअल और Auto Focus के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं what does manual focus do. Manual focus क्या करता है? जैसे कि आपको नाम से ही लग रहा होगा, Manual Focus में हम मैनुअली फोकस को कंट्रोल करते हैं, किसी सब्जेक्ट को या सब्जेक्ट के किसी पार्ट को फोकस करने के लिए। डीएसएलआर या मिररलेस कैमरा में Manual Focus करने के लिए फोकस रिंग होती है, जिससे आप अपने सब्जेक्ट पर फोकस कर सकते हैं। ज्यादातर लेंस में आपको Auto Focus और Manual Focus का स्विच मिलता है। अगर आपको Manual Focus करना है तो you can easily switch the focusing mode from auto to manual and vice versa. दोस्तों, जितने भी प्रोफेशनल वीडियोग्राफर या सिनेमेटोग्राफर हैं वो 90% शूट Manual Focus में ही करते हैं। Manual Focus उनको पूरा कंट्रोल देता है कि उन्हें अपने फ्रेम के किस सब्जेक्ट पर फोकस करना है, जिससे ऑडियंस का ध्यान उसी जगह पड़े जो आप अपने फ्रेम में दिखाना चाह रहे हैं। अब बात करते हैं लाइव व्यू मोड क्या होता है। वीडियो में Manual Focus करने के लिए आप डीएसएलआर में व्यू फाइंडर जो होता है उसका यूज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि the mirror has to be locked up to allow video recording and this blocks the view from the view finder. लेकिन अगर आप मिररलेस कैमरा यूज कर रहे हैं उसमें मिरर नहीं होता, इसलिए आप इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर में या फिर लाइव व्यू मोड दोनों में अपने फ्रेम को देख पाते हैं।
तो लाइव व्यू मोड क्या होता है? लाइव व्यू मोड हमें रियल टाइम प्रीव्यू देता है, so the depth of field and brightness you see are pretty accurate. Manual focus करने के लिए आप मैग्नीफायर बटन से अपने फ्रेम को जूम इन कर सकते हैं और एरोस की हेल्प से फ्रेम में किस सब्जेक्ट पर या किस पार्ट पे फोकस करना है वहाँ मूव कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक बात नोट करिएगा, ये डिजिटल प्रीव्यू जूम है, ना कि जूमिंग इन द लेंस। ये आपको बस बेटर प्रीव्यू देता है। अब नेक्स्ट स्टेप है, आप फोकस रिंग की हेल्प से सब्जेक्ट को फाइन ट्यून करिए। आप देखेंगे फोकस होने के बाद आपका सब्जेक्ट क्रिस्टल क्लियर दिखेगा। अब आप वापस से फ्रेम को जूम आउट कर सकते हैं मैग्नीफायर टूल को टैप करके, जिससे नॉर्मल व्यू आ जाए। और अब जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका सब्जेक्ट फोकस में रहेगा। ये बेस्ट तरीका होता है मैनुअल शूट करने के लिए। अगर आपको अपने डीएसएलआर या मिररलेस कैमरा में मैनुअली फोकस को मेंटेन रखना है पूरे शॉट में, तो उसके दो सॉल्यूशन हैं। पहला है प्रैक्टिस। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आप समझ पाएँगे कि मूविंग सब्जेक्ट को पूरे शॉट के दौरान कैसे फोकस में रखना है। और जो दूसरा सॉल्यूशन ये है कि आप अपर्चर को F11 या F16 में रखिए, जिससे आपका सब्जेक्ट फोकस में रहेगा। इसका ड्रॉबैक ये है कि आपको शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड नहीं मिल पाएगी। Film maker generally focus puller का यूज करते हैं फोकस मेंटेन करने के लिए। फोकस पुलर कैमरा ऑपरेटर के अलोंगसाइड वर्क करता है, जिसका काम फॉलो फोकस, जो एक फोकस कंट्रोल डिवाइस है, की हेल्प से सब्जेक्ट को पूरे शॉट में फोकस में रखना होता है। जनरली जो काम लेंस में फोकस रिंग का होता है वही फंक्शन फॉलो फोकस का भी होता है। इसके अलावा जब आप manual Focus करते हैं तो आपको फोकस पीकिंग या फोकस असिस्ट का भी ऑप्शन प्रोफेशनल डीएसएलआर और मिररलेस कैमरा में मिलने लग गया है, जो पहले सिर्फ प्रोफेशनल वीडियो कैमरा में ही हुआ करता था। फोकस पीकिंग आपको बताता है कि फ्रेम में आपका फोकस किस एरिया पे है। It places a white और coloured highlight on in focus edges within an image using an edge detect filter. तो जब भी manual Focus करते हैं तो ये फीचर काफी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ये फीचर आपको एंट्री लेवल और कई सेमी और प्रो कैमरा में नहीं मिलता। अब बात करते हैं Auto Focus के बारे में। दोस्तों, आजकल ऑलमोस्ट हर डीएसएलआर मिररलेस कैमरा में आपको बेहतरीन Auto Focus फीचर मिलता है, चाहे वो एंट्री लेवल कैमरा हो या फिर सेमी प्रोफेशनल या प्रोफेशनल। Auto Focus करने के लिए आप लेंस में जो स्विच मिलता है, अगर वो manual Focus में है, उसको स्लाइड करके एएफ में ले आइए।
दोस्तों, ट्रेडिशनली डीएसएलआर में Auto Focus फास्ट होता था as compare to mirrorless camera, but in recent years mirrorless cameras have caught up thanks to on chip face detection. Basically दो टाइप के Auto Focus सिस्टम होते हैं जो कैमरा यूज करते हैं, फेस डिटेक्शन और कॉन्ट्रास्ट डिटेक्शन। हम लोग ज्यादा टेक्निकली नहीं जाएँगे। जनरली फेस डिटेक्शन सुपीरियर माना जाता है फॉर ऑल फोकसिंग सिनेरियो, खासकर जब आपको सब्जेक्ट को ट्रैक करना है या फिर कंटिन्यूअसली किसी सब्जेक्ट पे फोकस करके रखना है। Whereas contrast detection works on the basis that the subject is in focus when contrast is highest. अगर आपका सब्जेक्ट नॉन मूविंग है तो ये technique face detection Auto Focus के जैसे ही काम करती है, लेकिन अगर आपका सब्जेक्ट मूविंग है तो generally contrast detection Auto Focus slow और लेस एक्यूरेट होता है। कॉन्ट्रास्ट डिटेक्शन में फोकस हंटिंग की भी प्रॉब्लम आती है क्योंकि lens racks from one end of the focus range to the other trying to find the area of most contrast. लेकिन अब जो एडवांस मिररलेस कैमरा आ रहे हैं उसमें आपको हाइब्रिड फोकसिंग सिस्टम मिलता है। इसमें आपका कॉन्ट्रास्ट डिटेक्शन और फेस डिटेक्शन Auto Focus का कॉम्बिनेशन होता है। तो देखते हैं दोस्तों कौन-कौन से Auto Focus ऑप्शन आपको अपने डीएसएलआर या मिररलेस कैमरा में मिलते हैं। मेरे पास जो कैमरा है वो है कैनन 80D। तो इसमें जो मुझे सबसे पहला ऑप्शन मिलता है वो है ट्रैकिंग का। It uses facial tracing technology. अगर आपको अपने मूविंग सब्जेक्ट को ट्रैक करना है तो ये सबसे सिंपलेस्ट तरीका है। आप Auto Focus के ऑप्शन से ट्रैकिंग को सेलेक्ट कर लीजिए। Flexizone multi, this will automatically focus on the largest subject in the foreground. Flexizone single, इसमें आपको अपने फ्रेम में जिस भी सब्जेक्ट पर फोकस चाहिए आप उस एरिया पर टैप कर सकते हैं। इसके अलावा जो आजकल एडवांस मिररलेस कैमरा आ रहे हैं उसमें आपको आई Auto Focus का ऑप्शन मिलता है, जैसे सोनी के mirrorless cameras. Eye auto focus tracks eyes and keeps faces in focus. अगर आपका सब्जेक्ट मूविंग है या आप मूव कर रहे हैं या दोनों मूव हो रहे हैं तो आई Auto Focus एक बहुत ही अच्छा फीचर है जो आपके फोकस को शार्प रखता है पूरे शॉट में। अब Auto Focus और manual Focus के प्रोज और कॉन्स को जानते हैं। सबसे पहले Auto Focus के प्रोज क्या हैं। ये ऑटोमेटिक होता है, ये manual Focus से फास्ट होता है। Auto Focus is good for shooting moving subjects और ये बिगनर्स के लिए काफी ज्यादा लाभदायक होता है। अब इसके डिसएडवांटेजेस देखते हैं। Auto Focus can cause some shutter lag if you don't pre focus.
कितनी बार ये सब्जेक्ट के रॉन्ग पार्ट को फोकस करता है। यह manual Focus के जितना प्रिसाइज नहीं है। अब manual Focus के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देखते हैं। Manual Focus से आप प्रिसाइसली फोकस कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट पर। मैक्रो और पोर्ट्रेट शॉट के लिए manual Focus बेस्ट होता है और लो लाइट फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी के लिए भी manual Focus as compare to auto focus ज्यादा बेटर होता है। इसके डिसएडवांटेज क्या है? ये Auto Focus से स्लो होता है और आपको एक्शन शॉट शूट करने में चैलेंजेस मिलते हैं। और अगर आपका सब्जेक्ट मूविंग है तो manual Focus करने के लिए आपको काफी ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने सीखा कि हमें manual Focus और Auto Focus कब और कहां पे यूज करना चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। धन्यवाद।